ब्रोकरेज हाउसेज क्या कह रहे हैं नमबस को देखकर सुमित बताइए शुक्रेए हेमन देखिए ब्रोकरेज हाउस का व्यू भी मेजरली डाउनवर्ड साइट पर है सबसे पहले शुरुआत करते करेट स्वीश के साथ उन्होंने एक अंडर परफॉर्म रेटिंग दी है क साथ स्पोर्ट नियर टम में देगा साड़ा इन्सुर रूपय के आसपास जो तीन्हों पच्छिस रुपय के आसपास का बाइबाक आ रहा है वो बहुत ज़ादा सपोर्टिव नहीं रहेगा एट लीस नियर टम में वह होल्ड करा सकता है मेजरली जो सभी ब्रोकर्स हैं उन्होंने अपनी जो EPS एस्टिमेट्स उनको 1-5% के आसपास कट किया है इसके अलावा सिटी की वे एक रिपोर्ट है सेल टागेट दिया उन्होंने करीब करीब 230 रुपे के यहां पर लक्षा रहे हैं ब्रोकर्स के हिसाब से देखा जाए तो बहुत ज़ादा वो इसको इनकरेजिंग नहीं मान रहे हैं नंबर्स को हला कि टागेट्स को रिवाइस किया गया अपवर्ट साइड पर और 255 रुपे के आसपास के टागेट्स के बढ़ा के किये गए हैं जो रेटिंग है वो अंडर वेट है और टागेट्स को रिवाइस किया गया है अपवर्ट साइड पे मार्जन की गाइडेंस एक परसेंट इन लाइन बोली जा रही है टॉप लाइन इन लाइन बोला जा रहा है हाला कि जो स्पेशल डिवेंट है उसको थोड़ा सा वो ज़रूर इंकरेजिंग मान रहे है नीट्रल रेटिंग फिलिप कैपिल के तरफ से आई है और ये जो रिपोर्ट है उसके एसाब से बहुत ज़ादा इंकरेजिमेंट निये लेकिन हाँ स्लाइटली आप फट सेट बे टागेट सेखे जा रहे हैं कैसे देखते हैं आप आप की रिपोर्ट है उन्होंने बाइर रेटिंग दी है है एक सो अठासी रुपे का टागेट दिया है क्यूफोर की जो प्रोडक्शन है उसमें उन्होंने एक स्ट्रॉंग नंबर्स की उमीद यहां पर जताई है और साथ साथ यह भी कहा कि एक वाल्यूम है वो अचीवेबल है उसको शायद आने वाले टाइम में ब्रोकर ब्रोक कर सकते हैं मुरी तो यह दो और रिपोर्ट है इसके उपर आप नज़र रखें शुर्याद सुमित आपका इसा जानकारी के लिए बैच्ट